Hello dear student, welcome to PhysicsNama. आज के इस वीडियो में हम लोग class 9 Science का चैप्टर Work and Energy का टॉपिक Energy के बारे में स्टडी करेंगे। तो हम लोग Energy का बेसिक कंसेप्ट को आज समझेंगे, Energy क्या होती है। तो आइए हम लोग इसको समझते हैं। Energy, Energy से हम लोग क्या समझेंगे। अगर बोला जाए कि किसी ऑब्जेक्ट में Energy है, किसी बॉडी में Energy है, तो उससे हमारा क्या मीनिंग होगा। तो देखिए, an object having a capability to do work is said to possesses energy. यानी किसी बॉडी में कैपेबिलिटी है, क्षमता है Work करने की, कार्य करने की क्षमता है, तो हम कहेंगे कि उस बॉडी में Energy है। यानी कोई बॉडी में, कोई बॉडी कोई कार्य कर सकता है तो हम बोलेंगे कि वह उस बॉडी में Energy है। जैसे देखते हैं, यह, यह एक ब्लॉक है, लकड़ी का ब्लॉक है, वह एक आदमी है, मैन है, इसको पुश करता है। अभी यह खाना खा कर आया है, इसके पास Energy है, तो इसको यह पुश करता है, इस पर फोर्स लगाता है और इसको पुश करके इसके पोजीशन से डिस्प्लेस करता है। पहले यहाँ पर था और डिस्प्लेस होकर यहाँ आ गया। यानी क्या किया इसने, फोर्स लगाया, फोर्स लगाकर इस ऑब्जेक्ट को डिस्प्लेस किया। तो यानी क्या किया इसने, इसने Work किया। Work के का रीजन क्या था, इसके पास Energy था तो इसने Work किया। और यहाँ से यहाँ लाने के बाद इसका ये Energy, यह बोलता है कि मेरा Energy अभी लॉस हो गया, मैं अभी इसको आगे पुश नहीं कर सकता हूं। तो इसको जब छोड़ देता है तो यह ऑब्जेक्ट मूव करने लगता है। यहां से यहां तक इसने पुश करके लाया। तो देखिए, the object which does the work loses energy. इसने काम किया इस ऑब्जेक्ट पर तो इसका Energy लूज होगा, इसका Energy कम हो जाएगा। और जो Energy कम होगा, and the object on which the work is done gains energy. और इसका Energy जो लूज हुआ, जिस ऑब्जेक्ट पर कार्य होगा, Work होगा, वह उस Energy को गेन कर लेगा। तो इस मैन ने जितना Energy लूज किया, ये इस ऑब्जेक्ट ने इतना Energy, उतना Energy को इसने गेन कर लिया। इसका जो Energy लूज किया इसके पास आ गया। तो यह अब क्या करेगा, इसके पास Energy आ गया तो यह क्या करेगा, तो the block may move as it receives energy and therefore do some work. अब यह क्या करेगा, इसके पास Energy आ गया तो इसके पास कार्य करने की क्षमता हो गई। अब यह भी Work कर सकता है या यह मूव कर सकता है। तो देखिए यहां से अब ये मूव करने लगा।
इसने यहाँ तक इसको डिस्प्लेस किया फोर्स लगाकर और उसके बाद छोड़ दिया तो यह वहां से मूव करने लगा। तो मूव क्यों कर रहा है, देखिए इसने मान लेते कि इस मैन ने उस पर फोर्स लगाया, तो फोर्स इक्वल क्या होता है न्यूटन के सेकेंड लॉ के अनुसार एम ए। इस ऑब्जेक्ट का मास था एम और एक्सेलरेशन जो होगा उस ऑब्जेक्ट में मान लेते हैं कि ए हुआ, तो हम एक्सेलरेशन निकाल लेते हैं, एक्सेलरेशन हो जाएगा एफ बाई एम। तो हम जो मोशन चैप्टर में इक्वेशन पढ़े थे उस इक्वेशन से वेलोसिटी निकाल सकते हैं। जब ये ऑब्जेक्ट यहाँ पर था तो उस समय उसका वेलोसिटी क्या होगा, v equal to U plus A T. U तो जीरो था, इनिशियल वेलोसिटी जीरो था, तो v हो जाएगा ए टी, यानी उसमें जितना एक्सेलरेशन आया ये एक्सेलरेशन एफ बाई एम हो जाएगा, और टी जितने टाइम तक इस मैन ने उस बॉडी पर फोर्स लगाया वो हो जाएगा। तो इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे ए और टी को, तो वेलोसिटी आ गया। तो यहां से जो ऑब्जेक्ट मूव करने लगा वह किस वेलोसिटी से मूव करेगा, ए टी वेलोसिटी से मूव करेगा। तो अब देखिए वह मूव करने लगा तो उसके पास क्या आ गया, Energy आ गया। तो ये भी काम कर सकता है, इसके पास Energy आया तो ये भी काम कर सकता है। जैसे यहाँ एक ब्लॉक था, अब उस पर आकर उसने पीछे से फोर्स लगाया, फोर्स लगाया तो इस ब्लॉक को उसने डिस्प्लेस किया, अपने जगह से डिस्प्लेस किया, तो इसका Energy लूज हो गया। तो इसका Energy लूज हो गया तो यह रुक गया, लेकिन इसका जो Energy लूज हुआ वह कहाँ गया, वह जो दूसरा ब्लॉक था उसको इसने Energy ट्रांसफर कर दिया। इसका लूज हुआ और दूसरे ऑब्जेक्ट का दूसरे ऑब्जेक्ट पर जिससे जिस पर इसने फोर्स लगाया उसको Energy ट्रांसफर कर दिया, यानी उसने Energy गेन कर लिया। और Energy गेन करने के बाद वो भी ऑब्जेक्ट मूव करने लगा, तो मूव करने लगा तो वो भी इसके तरह ही वो भी Work करेगा। तो This implies that any object that possesses energy can do work. तो इससे हम क्या निष्कर्ष निकालते हैं कि कोई भी ऑब्जेक्ट जो जिसके पास Energy होता है वह Work कर सकता है, कार्य कर सकता है। जैसा हम लोगों ने इस एक्टिविटी में देखा, इसके पास Energy था तो इसने दूसरे ऑब्जेक्ट को एक जगह से दूसरे जगह डिस्प्लेस किया, यानी इसने Work किया। The unit of energy is same as that of work, that is Joule. अब देखिए Energy का जो यूनिट है वह सेम Work का जो यूनिट है, जो Work का जो यूनिट होता है Joule होता है, तो Energy का भी यूनिट Joule है। क्यों? क्योंकि हम लोग देखें कि जितना Work होता है उतना ही Energy ट्रांसफर होता है। तो इसके कारण जो यूनिट है, Work का जो यूनिट है वो भी Energy का यूनिट है, इसको Joule बोलते हैं। तो one joule is the energy required to do one joule of work. हम वन Joule Energy किसको बोलेंगे? अगर किसी Energy से हम वन Joule का Work करते हैं, किसी Energy से अगर हम वन Joule का Work करते हैं तो हम बोलेंगे कि उसका जो Energy है वन Joule है। अब हमें और अधिक के लार्ज क्वांटिटी में Energy को मेजर करना है तो उसको किलो Joule बोलेंगे। वन किलो Joule इक्वल होता है one thousand joule. One kilo joule equal to one thousand joule. तो यह आज का टॉपिक समाप्त हुआ। अगर ये आपको पसंद आया तो इसे लाइक करें, शेयर करें। Thanks for watching.